अगर रियक्शन्स याद रहे जाती हैं तो उनके जो एक्जाम्पल है जो उधारण है वो आपको याद नहीं रहते हैं तो आज की इस वीडियो में मैं कोशिश करने जा रहा हूँ कि आपको ये जो अभिक्रिया हैं इनको मैं सरल उधारण के साथ सीखा हूँ ये आज की इस वीडियो में मैं संयोजन जो अभिक्रिया है इसको मैं कोपर समझाने बाला हूँ त्रिक के साथ संयोजन, नाम से इस पस्ट हैं संयोजन, संयोजन अर्थात संयोग होना, एक अभिकारक होता है, अभिकारक जो किर्या करते हैं, किर्या कारक भी बोलते हैं, अभिकारक बोल लो या इनको में किर्या कारक बोल लो, ये समझना जरूरी है, वे एसे तत्व या वे कारक जो किर्य करते हैं क्रिया कारक कहलाते हैं यह जो क्रिया में भाग लेते हैं वो अभीकारक या क्रिया कारक कहलाते हैं तो इसमें जो है ना दो या दो से अभीकारक अभिकारक मान की चलता हूँ मैं अभिकारक A है और एक और अभिकारक B है दो अभिकारक है तो यह दो अभिकारक A और B दोनों आपस में क्या करेंगे क्रिया करेंगे दोनों का आपस में मिलाएंगे तो क्या बनेगा, एक उत्पाद बनेगा, क्या बनेगा, उत्पाद, उत्पाद को मैं C से डिनट करता हूँ, क्या बनेगा, उत्पाद बनेगा, ये C बन जया, तो क्या हुआ, एक अभीकारक, दूसरा अभीकारक, दोनों आपस में जुड़ गए, संयोग के दोरान इनों ने उत्पात का निर्मान किया किसका निर्मान किया उत्पात का तो आपस में क्या हुआ जोड हुआ क्या हुआ जोड हुआ क्या हुआ योग हुआ तो इसको योगात्मक अभिक्रिया भी बोल सकते हैं और इसमें क्या हुआ सैयोग हुआ सैयोग संयोग अने मिलना तो उनको संयोग गात्मक अभिक्रिया भी बोल सकते और इसको संयोजन अभिक्रिया भी बोल सकते अब चलिए मैं उधारण के द्वारा भी समझाता हूँ परिभाशा भी समझाता हूँ तो सबसे पहले आपसे भी परिभाशा देखेंगे कि वे रासाइनिक अभी किरिया हैं जिन में दो या दो से अधिक अभीकारक देखें या तो दो या अधिक भी हो सकते तो जिसमें दो या दो से अधिक अभीकारक या किरिया कारक आपस में किरिया करते हैं ठीक है क्या करते ह और किर्या करने के बाद किर्या के फल सरुप उत्पात का निर्मान करते हैं किसका निर्मान करते हैं उत्पात का निर्मान करते हैं अब चलिए उधारन के दोरान समझते हैं देखिए सबसे पहला उधारन जो की हो सकता है आपको टफ लगे लेकिन पहला है देखिए उसको बाद दूसरा भी बताऊंगा जैसे कि देखिए इसमें N-S-3 है N-S-3 कौन सी फों में? गेस की फों में ये अभिक्रिया करेगी H-C-L से H-C-L भी कौन सी फों में? और अभिक्रिया के दोरान क्या बनेगा? बन जाएगा यहाँ पर NH4 यह 1H यहाँ से आकर यहाँ जूड़ जाएगा NH4 और CL यह दोनों जूड़ेंगे भाई साब यह 1H इस 3H में जूड़ेगा तो क्या हो जाएगा 4H और CL का CL देखिए N का N H3 था अब H3 है और इधर से H1 है दोनों जूड़ेंगे तो H4 हो जाएगा इसलिए NH4 और CL का यह CL तो NH4 CL है ना NH4 CL ठीक है CL यह H नहीं आएगा फिर से CL होगा ठीक है दूसरे देखिए CAO प्लस H2O इक्वल टू CAOS का होल टू देखिए यह CA का CA है ठीक है यह O है इधर भी O है इसलिए 2 O है तो यहाँ पर O का भी 2 और यहाँ पर H2 है इसलिए H का भी होल 2 तो OH का होल 2 हो जाएगा है ना CA COSTAC में OH का होल 2 ठीक है तो यह दो क्या हो गए एक्जामपल हो गए यह एक जो एक्जामपल है यह एक और अभी क्रेब में भी काम आएगा जिसके बाद हम आगे करेंगे इसलिए मेरा मानना है कि आप सभी यह याद करें तो ज्यादा बेटर रहेगा ठीक है